Good evening students, I hope आप सभी अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल पे। हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं हिस्ट्री का chapter number two, nationalism in India, भारत में राष्ट्रवाद। भारत में राष्ट्रवाद में अभी तक हमने जो डिस्कस किया है वो डिस्कस किया कि कैसे इंडिया में जितने भी इन्वेजन्स आए, इन्वेडर्स आए, कैसे यूरोपियंस आए और यूरोपियंस में कौन-कौन आया, और इसके बाद हमने डिस्कस किया 1857 का वॉर, जो reason behind Indian national movement, and, uh, इसके बाद हमने डिस्कस किया वर्ल्ड वार फर्स्ट में what major reasons to provoke या to increase raise the feeling of the nationalism, है ना। तो आज हम डिस्कस करेंगे अपने इसमें कि कैसे महात्मा गांधी जी, क्योंकि जो हमारे इसमें चैप्टर के अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो मेनली फोकस किया जा, जा रहा है कि गांधीयन युग पे, मतलब गांधी जी का एक समय चक्र काल बताया जाएगा, क्योंकि 1914 से लेके 1947 तक का जो मूवमेंट्स हुए हैं उसमें मेन रोल जो भी मूवमेंट्स हुए हैं उसमें गांधी जी ने प्ले किया है। तो इसीलिए इसे गांधी एज भी कहा जाता है, है ना, इसे गांधी काल के नाम से जाना जाता है। तो अब हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से अपना main phase of the Indian national movement का, है ना। तो नेशन जो फीलिंग ऑफ द nationalism की थी वो कैसे लोगों में डेवलप हुई। तो आपने सुना था कि गांधी जी अप्रैल 1893 में भारत से, यानी अपनी की 23 साल की उम्र में वो चले गए थे एक कॉन्ट्रैक्ट के बेस के आधार पर। वो काठियावाड़, मतलब राजस्थान काठियावाड़ में रहने वाले थे, ठीक है, सॉरी गुजरात, गुजरात काठियावाड़ के रहने वाले थे। तो ये काठियावाड़ से ये साउथ अफ्रीका चले गए थे, है ना। तो ये एक मार्चेंट के उस पे गए थे और साउथ अफ्रीका में कहाँ गए थे, ये जोहान्सबर्ग गए थे, है ना। जोहान्सबर्ग, जोहान्सबर्ग जो है वो गोल्ड के लिए फेमस है सिटी, है ना। फिर गांधी, गांधी जी की अगर बात करें तो इन्होंने 21 साल लगभग वहां गुजारे और अफ्रीका में भी, साउथ अफ्रीका में भी क्या था, हम यहाँ साउथ अफ्रीका की बात कर रहे हैं ना, साउथ अफ्रीका में भी उस समय ब्रिटिश रूल हुआ करता था, एम्पायर ऑफ द ब्रिटिशर्स का था। जोहान्सबर्ग गए हुए थे, है ना, 21 साल रहे थे और ये एक लॉयर थे। क्या थे? एक लॉयर थे। गांधी जी एक वकील हुआ करते थे और इन्होंने वहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन फेस किया साउथ अफ्रीका में, है ना, साउथ अफ्रीका में। अब आप पूरा अफ्रीका देख के आप ये मत कीजिए कि, कि वो पूरा अफ्रीका साउथ अफ्रीका है। अब अफ्रीका में जो ये, ये नीचे वाला पार्ट है, इससे हम साउथ अफ्रीका के नाम से जानते हैं, बाकी ये अफ्रीका है, है ना, सॉरी ये पूरा अफ्रीका कॉन्टिनेंट है, है ना। साउथ अफ्रीका ये पार्ट है नीचे वाला, जहाँ ये इधर केप ऑफ गुड होप है ना, केप ऑफ गुड होप, जहाँ पर कौन आया था बताइए आप, ठीक है, कमेंट बॉक्स में। तो इसी के साथ वहाँ पर क्या था, साउथ अफ्रीका में रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, जातीय जो भेदभाव था वो झेल रहे थे गांधी जी, उसको देख रहे थे। और वहाँ पर Indians are were not allowed, Indians allow नहीं थे एक जो अच्छी जगह होती है किसी थिएटर में या किसी फर्स्ट क्लास ट्रेन में, है ना। Other peoples of the colour या अदर पीपल के walk on a footpath sit with Europeans, ठीक है, यूरोपियों के साथ बैठना नहीं था, यूरोपियों के और फुटपाथ जो अच्छे उसमें जो उनके चलने वाले यूरोपियंस के फुटपाथ हुआ करते उस पर वो चल नहीं सकते थे, है ना। इस टाइप की जो फीलिंग, वो डिस्क्रिमिनेशन थे, यानी भेदभाव थे, वो कंटिन्यू झेल रहे थे इंडियंस वहाँ के। देखो जो कलर पीपल थे, पीपल ऑफ कलर, है ना, जो क्योंकि इसीलिए वहाँ पर जो रंग भेद का चला था, है ना, तो वो किसी भी, चाहे वो यूरोपी, यूरोपियन को छोड़कर, है ना, यूरोप को छोड़कर बाकी सभी इस तरह से परेशान थे, वो चाहे अफ्रीका के हों या इंडिया के हों, है ना, या कि इंडिया के हों, ठीक। तो with deeply disturbed by the discrimination, ये जो डिस्क्रिमिनेशन हो रहा था, गांधी जी इससे बहुत हतोत्साहित हुए और व्याकुल हो उठे, ठीक।
Discrimination faced by Indians, the country dispute being a British subject surely started modeling the Indian community. Gandhi ji ने क्या किया, इंडिया के लोगों को एकत्र करना स्टार्ट कर दिया, मॉडल करना स्टार्ट कर दिया, और कहाँ पर, साउथ अफ्रीका में, और प्रोटेस्ट करने लगे unlawful discrimination practices and laws. जो उनके साथ नियम कानून जो भेदभाव वाले थे उनको प्रैक्टिस किया जा रहा था, उसके खिलाफ प्रोटेस्ट करना स्टार्ट कर दिया गांधी जी ने अफ्रीका में, साउथ अफ्रीका में, ठीक। His method resistance asked peoples to defy law and suffer punishment for its rather than cause of violence. इसके लिए काफ़ी से सारी जो चीज़ें थी, मेथड्स थे, उनको फॉलो किया गया। और ये जो मेथड्स थे लॉ ऑफ गांधी जी, इनके आइडियाज़ जो हुआ करते थे, आइडियाज़ टैकल टू इंडिया, इन्हों, इनके जो इन्होंने सत्याग्रह चलाया, जिसे हम सत्याग्रह के नाम से जानते हैं, है ना, सत्याग्रह के नाम से जानते थे कि उन्होंने गांधी जी ने चलाया था। तो इससे वहाँ पर छुटकारा लोगों को मिला और लोगों के जो नियम कानून के आधार पर लोग सही हो गए और किसी भी प्रकार के कोई भेदभाव से सफ़र नहीं कर रहे थे, है ना। जो वायलेंस हुआ करता था उनको बंद करना पड़ा कहाँ की, साउथ अफ्रीका में वहाँ की गवर्नमेंट को, ब्रिटिश गवर्नमेंट को, है ना, ठीक है। तो इसी के चलते अब क्या हुआ, जो Gandhi could take all ideas tactics to India were where he where he would lead the national struggle for independence. और यही जो टैक्टिक्स जो यूज की थी साउथ अफ्रीका में, वही इंडिया में भी इनको वही विचार वही यूज करने की बात की गई। और कब, इंडियन नेशनल मूवमेंट के टाइम हुआ क्या, it it is it was in a South Africa. South Africa में painfully shy lawyers emerge as a mass leader. जो वो लीडर, वो नेता जो शर्माता था, जो सही से बात नहीं कर सकता था कोर्ट में, और वो आज इतने बड़े मास मूवमेंट का लीडर बन गया साउथ अफ्रीका में। साउथ अफ्रीका में who was persuade the millions, वो मिलियंस ऑफ द पीपल्स को संबोधित कर रहा था और उनको उनके कर्तव्यों के प्रति याद दिला रहा था, है ना, एकजुट कर रहा था। ये लोगों ने देखा और ये वहाँ पर हुआ। और उसी के साथ गांधी जी ने वहाँ पर लोगों को वहाँ से फ्री करा दिया वो डिस्क्रिमिनेशन से, है ना। तो अब ये सब देखा और ये सब इंडिया में उसी टाइम पे इंडिया में भी काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स फेस कर की जा रही थी। अब होना क्या था, इन इंडिया में गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा रिक्वेस्ट की गई गांधी जी को, और गांधी जी के ये गुरु थे, ठीक है, राजनैतिक गुरु। गांधी जी के राजनीतिक गुरु कौन है? गोपाल कृष्ण गोखले। ये एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ये चाहे कंपटीशन का हो या आपके normal. To his return to his native country, उन्होंने कहा कि आप वापस आ जाइए। रिटर्न कब? 9 जनवरी 1915 को वो रिटर्न हुए और इन्होंने स्टैब्लिश किया a great community organisers and communist, sorry nationalist. एक राष्ट्र, ये एक रा, राष्ट्र, राष्ट्रीयता और एक बड़े संगठन को ऑलरेडी स्टैब्लिश था। एंड ही वार्म वेलकम, इनका वेलकम किया गया कहाँ पे? इंडिया में। इंडिया में कहाँ पे आए थे? याद रखिएगा, बॉम्बे पोर्ट पे आए थे, मुंबई आए थे। इंडिया में ये, इंडिया में मुंबई आए हुए थे, बॉम्बे पोर्ट आए हुए थे। वहां पर इनका भव्य स्वागत किया गया गोपाल कृष्ण गोखले जी के द्वारा, और वहां के जितने भी ऑर्गेनाइजर्स, कम्युनिटी ऑर्गेनाइजर्स हुआ करते थे और जो राष्ट्रवादी हुआ करते थे उन लोगों ने। तो इसी के साथ प्रवासीय, विश्व प्रवासीय दिवस है ना, प्रवासीय दिवस को 2003 से 9 जनवरी को मनाया जाता है, क्योंकि 9 जनवरी 1915 को गांधी जी साउथ अफ्रीका से इंडिया आए थे। नाउ नेक्स्ट क्या हुआ, याद है आप गांधी जी कहाँ पर आए थे? मुंबई पोर्ट आए थे सबसे पहले, ठीक है। गांधी जी ने travelled a length of the country, Gandhi ji काफी जो है देश में घूमे आने के बाद और चीजें समझी, और उन्होंने become a part of local satyagraha, और वो लोगों की जो हालात थी उसको समझा और एक जो लोकल सत्याग्रह के पार्ट के रूप में सम्मिलित हो गए। ही ज्वाइंड, इन्होंने ज्वाइन किया Indian National Congress and change the whole landscape of the India's struggle for freedom.
स्वतंत्रता के लिए जो संघर्ष चल रहा था उसके पूरे जो भूदृश्य को चेंज कर दिया, लैंडस्केप को चेंज कर दिया, क्योंकि आने के बाद इन्होंने स्टार्ट कर दिए थे movements. Okay, now see this image, and most of the peoples were organized in the event, है ना। इस तरह से जो गांधी जी ने जब इवेंट किए और लोगों को कॉल किया, मतलब एक साथ में सम्मिलित होने की बात की, तो लोग इस तरह से बढ़ चढ़ के हर एक आंदोलन में हिस्सा लेने के लिए आने लगे। ठीक है, तो ये सब यहाँ पर गांधी जी के आने के बाद पूरा जो वहाँ का लैंडस्केप है वो चेंज हो गया था। नाउ गांधी जी आपको पता है कि बैक हुए 1915 में साउथ अफ्रीका से, और इन्होंने एक इंट्रोड्यूस किया। क्या इंट्रोड्यूस किया? एक powerful method of the struggle, method of the struggle, एक पावरफुल मेथड स्ट्रगल का जो इन्होंने लॉन्च किया उसे कहा जाता है सत्याग्रह। सत्याग्रह को इन्होंने शुरू कर दिया, जो शुरू किया था साउथ अफ्रीका में। देखिए गांधी जी इंडिया में हैं, है ना। ओके, नाउ सत्याग्रह क्या था? एक लिटरली इसका मीनिंग क्या था? मीनिंग है होल्डिंग ऑन ट्रुथ, सत्य के साथ लड़ना, सत्य पूर्वक शक्ति के आधार पर शक्ति पूर्वक लड़ना, शक्ति के बल पर लड़ना, है ना। सत्याग्रह का मतलब है किसी प्रकार का कोई अहिंसा यानी नॉन कोई वायलेंस भी नहीं होना चाहिए, सॉरी किसी प्रकार की कोई हिंसा नहीं होनी चाहिए, है ना, और अहिंसा के साथ काम करना है। अहिंसा परमो धर्मा, अहिंसा ही सबसे बड़ा धर्म माना जाता है, धर्म की परिभाषा है, है ना, जो कि गांधी जी के आधार पर, अकॉर्डिंग टू गांधी जी, है ना, ये गांधी जी अपने अनुयायियों के साथ या राष्ट्रवादियों के साथ काफी सारे सत्याग्रह मूवमेंट के लिए निकल पड़े। Non violent struggle introduced by Gandhi ji, अहिंसा, है ना, अभी हमने आपको बताया कि अहिंसा के आधार पर गांधी जी ने बताया कि हम संघर्ष करेंगे।
ठीक है, संघर्ष करेंगे। और इंडियन नेशनल मूवमेंट में ही persuade the opponent understand the truth, है ना। तो इन्होंने सत्य को ही सर्वोपरि माना और सत्य के आधार पर स्ट्रगल करने की बात की। और इन्होंने क्या डिसाइड किया, सत्याग्रह। और सत्याग्रह का मतलब होता है सत्य के साथ लड़ना, बिना किसी हिंसा के, बिना किसी हिंसा के मार्ग पर चले हुए, ठीक है। उसमें इन्होंने एक शब्द इंट्रोड्यूस किया, अहिंसा, ठीक, सत्य के साथ। It cause was true and if the fight was against injustice then physical force was not necessary to fight, fight the oppressors. जो ऑपरेशंस कर रहे हैं, जो युद्ध कर रहे हैं, जो फाइट कर रहे हैं, फिजिकल फोर्स रिक्वायरमेंट नहीं है अगर आप इनजस्टिस के खिलाफ लड़ाई कर रहे हैं, है ना। तो इसके लिए कोई फिजिकल फोर्स जरूर नहीं है, उसके लिए हमारा ट्रुथ यानी सत्याग्रह ही काफी है, ठीक। हंगर स्ट्राइक हम करेंगे, पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन करेंगे, अपनी बातें सुनाएँगे, अपने वाद विवाद करेंगे, स्ट्राइक करेंगे जगह जगह पे, हर्टल्स एंड नॉन कॉपरेशन चलाएँगे विद द गवर्नमेंट, है ना। Some methods of the satyagraha. Satyagraha के मेथड्स क्या हुआ करते थे, अगर हम आपके, आपको बताएँ कि तो सत्याग्रह के मेथड थे कि हंगर स्ट्राइक करना है, पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन करना है, स्ट्राइक करना है, हर्टल करना है एंड नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को चलाना है। ये कुछ सत्याग्रह के प्रमुख मेथड हुआ करते थे। और किसी भी प्रकार का हम कोई भी वायलेंस नहीं करेंगे और ना तो हम सुनेंगे वायलेंस, ना तो हम बोलेंगे वायलेंस के ऐसे शब्द, वल्गर शब्द को यूज भी नहीं करेंगे और ना तो हम वायलेंस किसी भी प्रकार का कोई देख पाएँगे, है ना। ऐसी बात की गई, ठीक। क्या होगा, सत्य ही सब कुछ होगा और सत्य के साथ ही हम लड़ेंगे और सत्य से ही बना सत्याग्रह। सॉरी, उल्टा हो जाता है बार। नाउ अब प्रमुख सत्याग्रह जब आपने समझा कि भारत में कब आए गांधी जी, 1915 आने के बाद इन्होंने मूवमेंट घूमना टहलना स्टार्ट किया, समझना स्टार्ट किया। लेकिन वहीं पर सत्याग्रह में सबसे पहले इनिशियल सत्याग्रह जो थे गांधी जी के, वो तीन प्रमुख सत्याग्रह थे।
है ना, तीन प्रमुख सत्याग्रह कौन थे? नंबर एक चंपारण बिहार, ठीक, चंपारण बिहार 1916-17, खेड़ा मूवमेंट 17, अहमदाबाद गुजरात की बात करें तो 1918 में। सत्याग्रह जो चंपारण का सत्याग्रह था वो against the oppressive Indo indigo plantation, यानी नील की खेती, नील की खेती करने वालों के खिलाफ, मतलब खेती जबरदस्ती करवाया जा रहा था, अंग्रेजों ने करवा रहे थे इस रीजन में, बिहार वाले चंपारण वाले रीजन में, क्योंकि यहाँ पर अच्छा नील होता था और फिर उसको अपने यहाँ ले जाते थे, अच्छी कीमतों पर बेचते थे कच्चा माल यहाँ से, तो इसलिए फोर्सफुली वो उगाने की बात करते थे। लेकिन अब चंपारण जो स्ट्रगल था उसमें गांधी जी ने चलाया, तो इसमें ब्रजकिशोर प्रसाद, राजेंद्र, वही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मौलाना मजहरुल उल हक, अनुराग नारायण सिन्हा, बाबू गया प्रसाद सिंह और राम नवमी प्रसाद एंड कुछ अदर्स थे जिसमें इंक्लूड थे जे बी कृपलानी। ये सब बिहार रीजन से आते थे और वहीं के ये फ्रीडम फाइटर हुआ करते थे। खेड़ा जो मूवमेंट था, सत्याग्रह था, वो रेवेन्यू रिलैक्सेशन कहाँ पर, रेवेन्यू में जो उन पर कर लगाया गया था, खेड़ा में किसानों का आंदोलन था, तो उसमें उन्होंने क्रॉप फेलियर के कारण ये सोच रहे थे कि रिलैक्सेशन कुछ गवर्नमेंट कर दे, ब्रिटिश गवर्नमेंट, इसलिए चल रहा था। इसी के साथ अहमदाबाद की अगर हम बात करें तो वहां पर कॉटन मिल के वर्कर्स के द्वारा जो उनको अच्छी सैलरी दी जाए उसकी बात कर रहे थे। ये आंदोलन अलग-अलग थे, दो गुजरात राज्य में थे, खेड़ा और अहमदाबाद में, और एक चंपारण बिहार का था। तो ये इनिशियल सबसे पहले प्रथम जो आए तो महत्वपूर्ण सत्याग्रह माने जाते हैं, इनको अलग-अलग भी पूछ लिया जाता है। तो डेट याद रखिए, किस लिए था याद रखिए, और फिर आप उसको अच्छे से लिख सकते हैं। आई थिंक आपको यहाँ तक की, और ये डायग्राम जो फ्लो बना है इसी तरह से बना लीजिए, एग्जाम में जब अगर लॉन्ग में आ जाए तो इस तरह से आप उसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जिससे आपको बेटर मार्क्स मिलेंगे। नाउ आई थिंक इतना आप अंडरस्टैंड हो गया होगा। अब हम आगे चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, ठीक है। First three satyagraha movements organised by किसके, गांधी जी, भारत में। आप देख पा रहे हैं ये चंपारण की तस्वीर है। कितने मास मूवमेंट पे गांधी जी इकट्ठा कर दिए सबको। और गांधी जी ने प्रण लिया था कि वो एक ही धोती, जो भी धोती और वो होती है, उसी को हाफ धोती ही कहते हैं शायद, हाफ सॉरी हाफ धोती जो है उसी उसको पहनेंगे, पहनते थे माना जाता है। अब जो उस टाइम के होंगे, जो भी लिखा था किताबों में वैसे बता रहा हूँ, ठीक है। हाफ धोती को वो मतलब ऊपर ओढ़ने के काम उनके आता था, ठीक है, ओढ़ने के काम आता था। नाउ वापस आते हैं तो हमने वो एक्स्ट्रा कर दिया। चंपारण मूवमेंट, चंपारण सत्याग्रह कहाँ का? बिहार, है ना। 1916, 1916 में इन्होंने दौरा किया था वहां का, और 1917 में वहां पर मूवमेंट हुआ था, याद रखिएगा। 1916 में चंपारण का दौरा किया गया था पहले, ठीक है, और रामचंद्र शुक्ल के आग्रह पर, और 1917 में इन्होंने चंपारण में सत्याग्रह स्टार्ट कर दिया, इतनी सी बड़ी भीड़ लेके गांधी जी ने। Okay, now it was a movement of the workers in indigo plantation. नील की खेती, नील की खेती जो करने वाले, नील के बागानों के जो कामगार थे, ये उनका मूवमेंट था, नील की खेती के कामगार, है ना। फिर ये कहाँ था? चंपारण। अब चंपारण भैया कहाँ है? चंपारण है बिहार में आते हैं, चंपारण डिस्ट्रिक्ट बिहार का है, ठीक है। जब आप इस तरह से एक, सॉरी, आप ऐसे देखेंगे तो जो ये वाला रीजन आता है, ये यूपी से लगा वाला रीजन, ठीक है, यहाँ पे चंपारण है, है ना, ये इधर, ठीक है, यूपी के साइड आप देखेंगे तब चंपारण पाएंगे। Okay, now it was against the oppressive plantation system. ये जो जबरदस्ती करवाया जा रहा था प्लांटेशन सिस्टम्स, इंडिगो वाला नील की खेती करवाई जा रही थी, उसके खिलाफ ये आंदोलन सत्याग्रह चलाया गया। आगे इनको सफलता भी मिली इसमें। अब उसी के समय क्या हुआ, एक तो चंपारण मूवमेंट हो गया, फिर दूसरा खेड़ा का मूवमेंट था, ये किसानों का आंदोलन था, याद रखिएगा। वो नील की खेती करने वाले किसानों का आंदोलन हुआ करता था, और ये जो था यानी नील के बागानों में जो काम करते थे, और ये मूवमेंट था किसानों का, ठीक है। तीन मूवमेंट्स और अलग-अलग क्षेत्र से, फील्ड ऑफ द वर्क का अलग-अलग थे इनके। क्रॉप फेलियर हो गया, मतलब उस समय क्या हुआ था, आपको मैंने क्या पढ़ाया था वर्ल्ड वार में, कि वहां पर एकेडमिक फैमाइन आया था और साथ में सूखा जैसी समस्याएं उत्पन्न हो गई थी। उस टाइम पे फसल अच्छी नहीं हुई थी, है ना, फसलें बेकार हो गई थी।
तो उसी समय प्लेग आ गया था, epidemics made the life of farmers miserable in a Kheda district of Gujarat. उसी समय जब खेती भी सही से नहीं हुई, फसलें नहीं हुई, अनाज नहीं हुआ, साथ में डबल कर भी था लोगों पर, इनकम टैक्स भी इम्पोज कर दिया गया था, जो जरूरी चीज़ें थी उन पर डबल टैक्स दिया जाता था, और साथ में डोमेस्टिक जो कस्टम ड्यूटीज भी लगा दी गई थी, है ना, कस्टम ड्यूटी लगा दी गई थी। तो इन सब के चलते और साथ में यहाँ पर क्रॉप फेलियर हो गया, ऊपर से सूखा बाढ़ जैसी समस्याएं उत्पन्न हो गई। इसके चलते बहुत सी प्रॉब्लम, तो ये लोग चाहते थे कि क्या इनका माफ कर दिया जाए, है ना, माफ कर दिया जाए इनका जो लगान, है ना, अरे यार, ला लगान माफ कर दिया जाए, देख लेना लगान ऐसे लिखा जाता होगा, लगान माफ कर दिया जाए, ठीक है। इन पे जो टैक्स लगाया जा रहा था इनकम टैक्स, उसको माफ करने की बात कर रहे थे लोग, है ना। तो so they started a movement under the Gandhi ji leadership. ये जो मूवमेंट गांधी जी के लीडरशिप में स्टार्ट किया गया with the demand of the reduction in our land revenue, है ना, जो भूमि भूमि कर था उसको माफ करने की बात की जा रही थी, कम करने की बात की जा रही थी। ये वहीं खेड़ा में बैठे हुए किसानों के साथ गांधी जी हैं, आप देख पा रहे हैं जो मैंने बताया हाफ ओढ़ना हाफ है ना, गांधी जी। तो खेड़ा किसानों का हो गया। सबसे पहले नील वाला, नील की बागानों में, है ना, नील के बागानों में काम करने वाले मजदूरों का, है ना, मजदूरों का, या हम जिन्हें किसान कहते हैं, ठीक है, किसानों का। दूसरा था किसानों का, ठीक है, और दूसरा तीसरा मूवमेंट स्टार्ट हुआ मील वर्कर्स का, है ना, मील में काम करने वाले मजदूरों का, ठीक, मिल में काम करने वाले मजदूरों का। कब? 1918 में। कहां पर? यह था अहमदाबाद, है ना, अहमदाबाद गुजरात में। क्लियर? तो आप इस तरह का मैप देखते हैं तो यहां पर अहमदाबाद था, ये गुजरात का मैप, ठीक है, okay. The ways of the, क्या था इनमें, इनकी मजदूरी को बढ़ाना था, मजदूरी बढ़ाना था। एंड पुअर वर्किंग कंडीशंस, जो उनकी कंडीशन थी उसमें बहुत बेकार थी, बेकार काम करने की कंडीशन को सही करना था, ठीक। और mill workers Ahmedabad started movement under Gandhi ji के लीडरशिप में, नेतृत्व में 1918 में यह आंदोलन शुरू कर दिया गया। ये आप देख पा रहे हैं काम करने वाले लोग लोग थे और ये गांधी जी भाषण दे रहे हैं। तो तीन मूवमेंट गांधी जी ने स्टार्ट किए। आइए, फर्स्ट चंपारण बिहार, देखो मैंने बताया था, याद करिए चंपारण बिहार किसके लिए, नील की खेती के लिए, भूलिएगा नहीं। मैप बेस और क्वेश्चन बेस दोनों आए यहाँ पर। अहमदाबाद गुजरात में मील कपास की खेती करने वाले मजदूरों का था अहमदाबाद में। और वहीं ये आप खेड़ा देख पा रहे हैं, दोनों पास में है, ये वहाँ के कामगर यानी किसानों का मूवमेंट था जो कि रेवेन्यू को कम करने की बात कर रहे थे। तो आई होप आप तीनों मूवमेंट समझ गए हैं यहाँ पर, और तीनों का मैप भी मैंने दिखा दिया। आप मत कहिएगा एज इतना अगर आपको डिटेल कोई नहीं देगा, ठीक है। Now thank you so much. आज की क्लास कैसी लगी आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इसको शेयर करते रहिए ज़्यादा से ज़्यादा, जितने भी आपके फ्रेंड सर्कल में हैं पर्सनल शेयर कर दिया करिए, है ना, स्टेटस पे लगा दिया करिए, जैसा भी हो सके, क्योंकि अगर आप इतना सब करते रहेंगे तो थोड़ा मोटिवेट मैं भी होता रहूँगा और अच्छे से और काम करने में मन लगे, है ना। Thank you so much.